हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel my help Shivam में। दोस्तों RRB NTPC exam 2021 का 23 जुलाई का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम अभी अभी ख़त्म हुआ है। तो क्या क्वेश्चन आए हैं, कौन क्वेश्चन आए हैं, जीके जीएस के सारे क्वेश्चन आपको बिल्कुल जेन्युइन और सटीक क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपका जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आया था दोस्तों, welcome to my help Shivam channel, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो आपका पहला क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स, वो आपका पहला क्वेश्चन आया था, यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ। पहला क्वेश्चन जो आपका आया था कि हैदराबाद को भारत में किस ऑपरेशन के द्वारा मिलाया गया था। तो भारत में जो हैदराबाद को भारत में आपका ऑपरेशन किस ऑपरेशन के द्वारा मिलाया गया था, तो ऑपरेशन पोलो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो ऑपरेशन पोलो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन जो आपका यहाँ पर आया था कि मृगवानी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है। तो जो आपका मृगवानी राष्ट्रीय उद्यान वो आपका तेलंगाना राज्य में स्थित है। तो तेलंगाना राज्य यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन आज कौन सा आया था फ्रेंड्स। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया था कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन हैं। तो तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं वो चंद्रशेखर राव हैं। तो चंद्रशेखर राव यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की कि आरबीआई की स्थापना कब हुई है। तो आरबीआई की स्थापना जो आपकी हुई है फ्रेंड्स वो आपका अप्रैल 1935 कोलकाता में हुई है। तो अप्रैल 1935 कोलकाता यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपका जो आया था फ्रेंड्स, भारत राज्यों का संघ है ये किस अनुच्छेद में कहा गया है। तो भारत राज्यों राज्यों का संघ है ये किस किस अनुच्छेद में कहा गया फ्रेंड्स। तो ये अनुच्छेद आपका एक एक हो जाएगा। तो अनुच्छेद एक यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो आप बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेंड्स आया है कि साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है। तो साइलेंट वैली जो आपका राज्य है वो दोस्तों केरल राज्य है। तो केरल राज्य यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका आया था कि विश्व रक्तदाता ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है। तो ये आपका जो मनाया जाता है वो 14 जून को मनाया जाता है। तो 14 जून यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो आप बात करते हैं अगले क्वेश्चन की दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया था दोस्तों, उत्तराखंड का केदारनाथ मंदिर किस नदी के किनारे है। तो उत्तराखंड का जो केदारनाथ मंदिर है दोस्तों वो आपका मंदाकिनी नदी के किनारे है दोस्तों। तो मंदाकिनी नदी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है दोस्तों। उत्तराखंड का जो केदारनाथ मंदिर है दोस्तों वो आपका मंदाकिनी नदी के किनारे है दोस्तों। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि पुलकेशिन द्वितीय किस वंश का था। तो पुलकेशिन द्वितीय जो आपका वंश था चालुक्य वंश का सबसे महान राजा था। तो चालुक्य वंश का सबसे महान राजा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये वाला ऑप्शन आपको इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको याद करके जाना है। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन जो यहाँ पर आपका आया था कि आधुनिक भारत की मीरा किसे कहा जाता है? तो आधुनिक भारत की जो भारत की जो मीरा है वो महादेवी वर्मा को कहा जाता है। तो महादेवी वर्मा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन कौन सा आया था आज। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया था कि प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद आपका जो हो जाएगा अनुच्छेद उन्नीस ए में है। तो अनुच्छेद उन्नीस ए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन आपका कौन सा आया था। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका आया था कि भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक किसकी अध्यक्षता में हुई है? तो ये भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक किसकी अध्यक्षता में हुई है? तो यह अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंदन सिन्हा हो जाएगा। तो यहाँ पर डॉक्टर सच्चिदानंदन सिन्हा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन क्या आया था। तो भारत में प्रधानमंत्री तब तक पद पर रहता है जब तक उसे प्राप्त है। तो जब तक उसे लोकसभा का विश्वास प्राप्त नहीं हो जाता है तब तक वो अपने पद पर रहता है। तो लोकसभा का विश्वास यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब यहाँ पर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेंड्स आया था कि भारत का संविधान किस तिथि को स्वीकार किया गया है। तो भारत का जो संविधान है फ्रेंड्स वो आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया है। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया था कि मगरमच्छ के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं। तो मगरमच्छ के हृदय में जो आपके कोष्ठ होते हैं वो चार होते हैं। तो चार यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। यहाँ पर मगरमच्छ के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो चार करेक्ट यहाँ पर आंसर चला जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन यहाँ पर आया था कि दोस्तों काफ़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। काफ़ी सारे दोस्तों यहाँ पर जो एसएमएस करते हैं, क्वेश्चन भेजते हैं, उनको इकट्ठा करना फिर वीडियो बनाना काफ़ी मेहनत लगती है। तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन इसका वो इसका क्वेश्चन हो गया है दोस्तों, ये थोड़ा डबल हो चुका है तो इसको आप इग्नोर कर देना दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका आया था कि अकबर में बुलंद दरवाज़ा किस विजय के उपलक्ष्य में बनाया गया था। तो अकबर में बुलंद दरवाज़ा किस विजय के उपलक्ष्य में बनाया गया है? तो ये आपका गुजरात के उपलक्ष्य में बनाया गया है। तो गुजरात का उपलक्ष्य यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका क्या आया था। तो लाह एक्स के फेमस बा, बादाम पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो यह आपका जो उड़ीसा राज्य में स्थित है। तो उड़ीसा राज्य आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। यहाँ पर उड़ीसा राज्य आपका करेक्ट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स। तो अब बात करते हैं मयूरभंज जिला गुरुमाहिनी एवं बादाम पहाड़ी किस क्षेत्र का ये आपका वहाँ की लोकेशन है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपका जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेंड्स आया था दोस्तों कि ग्रैंड स्लैम विंबलडन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये ग्रैंड स्लैम विंबलडन जो आपका आयोजित किया गया था वो दोस्तों आपका इंग्लैंड में आयोजित किया गया था फ्रेंड्स। तो यहाँ पर बच्चों के द्वारा मुझे इतने ही क्वेश्चन भेजे गए थे जो मैंने आपको सारे इकट्ठे करके आपको प्रोवाइड करा दिया है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। तो बाय बाय, मिलते हैं किसी और वीडियो में।